आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फोन में इंगलिश से हिंदी में टाइपिंग कैसे करें तो इसके लिए आप अपने फोन में Google Play Store ओपन करिए उसके बाद उपर सर्च बार पे किलिक करिए टाइप करिए Gboard उसके बाद चेक करिए अगर आपके फोन में Gboard डाउनलोड नहीं है तो इसे डाउनलोड करिए वैसे जादा तर फोन में Gboard पहले से डाउनलोड होता है बट अगर आपके फोन में डाउनलोड नहीं है तो इसे डाउनलोड करने के बाद यहां से बाहर आईए उसके बाद अपने फॉन की settings open करिए, settings open करने के बाद नीचे scroll करिए, नीचे additional settings आएगा, इस पे click करिए, उसके बाद उपर languages and input आएगा, इस पे click करिए, और इस पे click करने के बाद उपर languages and input आएगा, यहां फिर keyword and input आएगा तो इस पर click करिए click करने के बाद नीचे manage keyword आएगा इस पर click करिए अब उसके बाद यहां पर keyword आएगा, अगर आपके phone में keyword off है तो इस पर click करिए और इसे इस तरीके से on करिए इसे on करने के बाद back आईए यहां पर अब current तो G-Word पे क्लिक करिए और G-Word को select करिए तो G-Word पे क्लिक करने के बाद इसे select करने के बाद यहां से बहार आईए, उसके बाद जब आप अपने phone में keyword open कर रहे हैं तो keyword में एक settings का icon आएगा, ये वाला इस पे क्लिक करिए उसके बाद उपर आएगा Languages इस पे किलिक करिये नीचे Add Keyword पे किलिक करिये उसके बाद उपर Languages आएगा इस पे किलिक करिये नीचे Add Keyword आएगा इस पे किलिक करिये अब उसके बाद आएगा Hindi तो Hindi पे किलिक करिये हिंदी सलेक्ट करने के बाद नीचे डन पे किलिक करिए डन करने के बाद यहां से बहार आईए और कीवोड में अब जब इसे उपन करेंगे इस पेस बार आएगा जिस पे इंगलिश लिखा है तो इस पे लॉंग प्रेस करिए दो से तीन सेकेंड दबा के रखिए तो हिंदी पे किलिक करिए इसे सलेक्ट करिए अब उसके बाद यहां पे चेक करिए इंगलिश से हिंदी में टाइपिंग हो रहा है तो देख सकती हैं इस तरीके से इंगलिश से हिंदी में टाइपिंग करें विडियो पसंद आई तो इस विडियो को लाइक जरूर करें